हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। दोस्तों, आपने YouTube की बहुत ही शानदार वीडियो पर क्लिक कर दिया है। आपका INDIAN NAVY TRADESMEN का जो पेपर है वो समाप्त हो चुका है। अब दोस्तों आपकी रिजल्ट डेट की बारी है, फाइनल Cutoff की बारी है। आपके कितने नंबर आए कि आपका सिलेक्शन हो जाए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे। अगर आपके दोस्तों इतने नंबर है जो मैं आपको Cutoff बताऊंगा, तो ये समझ लीजिए आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नंबर आ गया आपका। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना आपके कितने नंबर है, आप किस कैटेगरी से हैं। वीडियो अच्छी लगे तो अपना प्यार हमारे तक जरूर देकर जाना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब के रूप में, और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर देना दोस्तों वीडियो को, ताकि उनको भी पता चल जाए अगर आपके कितने नंबर है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप तैयार रहें। क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना आप। तो पहले मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे आपके। Then उसके बाद मैं आपको Cutoff बताऊंगा। जो भी स्टूडेंट नया है उसको Cutoff नहीं पता है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आपके कितने नंबर है, आप किस कैटेगरी से आए, आपका पेपर कैसा हुआ है। तो पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात कर लेते हैं दोस्तों। अगर आप के नंबर अच्छे आ रहे हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में टेंथ की अपनी मार्कशीट लेकर जानी होगी, पहली बात। दूसरा, आपका आईटीआई का सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो उसको लेकर जरूर जाएं। कास्ट सर्टिफिकेट आप जरूर लेकर जाएं दोस्तों। आपका आईडी प्रूफ जरूर लेकर जाना है आपको। आईडी प्रूफ में Aadhaar card, voter ID, driving licence, PAN card, passport, ये सभी आप लेकर जाएं। भले ही आपसे एक मांगा हुआ है, अगर आपके पास दोनों हैं, तीन हैं, तो सभी आप लेकर जरूर जाएं। हो सकता है दोस्तों आपका एक आईडी प्रूफ में स्पेलिंग में नाम में गलती हो रही हो, हो सकता है दूसरे में ठीक हो, तो दूसरे से चेक की जा सकती है। आप काम ऐसा करें कि आपको बाहर ना किया जाए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, यानी अगर आपके पास जो भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट है स्टडी से उसको लेकर आप जरूर जाएं, कोई भी घर पर ना रखें। वहीं बात कर लेते हैं आपके डोमिसाइल की। आपको डोमिसाइल लेकर जाना होगा। डोमिसाइल का मतलब है, काफ़ी स्टूडेंट पूछ रहे हैं डोमिसाइल का मतलब क्या है। मूल निवास प्रमाण पत्र होता है दोस्तों आपका रेजिडेंस प्रूफ। अगर आपका रेजिडेंस प्रूफ यानी डोमिसाइल पहले का बना हुआ है तो कोई बात नहीं, चल जाएगा अगर आपका रेजिडेंस चेंज नहीं हुआ है। अगर आपका निवास स्थान ही चेंज हो गया है तो आपको दूसरा बनवाना पड़ सकता है, क्योंकि वो नहीं चलेगा, क्योंकि आपका रेजिडेंस प्रूफ भी आपका चेंज हो चुका है, इसीलिए आपको डोमिसाइल दूसरा बनवाना पड़ेगा। अगर आपका दो, पास दोस्तों नेशनल का सर्टिफिकेट हो कोई भी, उसको आप जरूर लेकर जाएं। ये दोस्तों मांगा हुआ नहीं है, लेकिन आप जरूर लेकर जाएं, हो सकता है आपको कुछ प्रायोरिटी दे दी जाए।
अगर किसी स्टूडेंट के दोनों के सेम नंबर है 75 75, सभी डॉक्यूमेंट सेम है आपके पास भी और उसके पास भी, और आपके पास नेशनल का सर्टिफिकेट है, हो सकता है आपको दोस्तों प्रायोरिटी दे दी जाए। तो बिल्कुल भी ऐसा ना करें, आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट है स्टडी से रिलेटेड सभी आप लेकर जाएं। ये मत सोचें कि हम इसको घर रख देंगे, घर बिल्कुल ना रखें, क्योंकि घर पर उसका कुछ नहीं होगा। अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप लेकर जरूर जाएं। ये तो होगी आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ की। कट ऑफ से पहले दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपकी जो टोटल पोस्ट थी लगभग ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट थी। ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट के लिए लगभग तीन लाख के आसपास फॉर्म भरे गए हैं आपके, यानी कट ऑफ आपकी काफ़ी अच्छी खासी जाएगी, कम नहीं जाएगी। कभी आप ये सोचिए आपकी कम चली जाएगी। आप किस कैटेगरी से हैं, आपके कितने नंबर आ रहे हैं, पेपर आपका कैसा हुआ है, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताना, ताकि हमें भी पता चल जाए कितने बच्चों का जो है सिलेक्शन होने वाला है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कितने बच्चों का नंबर आने वाला है। और जो बच्चे पेपर देने पहुंचे दोस्तों, सत्तर परसेंट के आसपास बच्चों की अटेंडेंस रही, यानी बच्चे पेपर देने भी काफ़ी पहुंचे हैं। यानी जो इंटरेस्टेड है बच्चे जॉब लेने में इंटरेस्टेड है, INDIAN NAVY TRADESMEN मेट का जो आपका पेपर हुआ है उसमें इंटरेस्टेड है, यानी आपको जॉब छीननी पड़ेगी, अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बिल्कुल भी कटौती ना करें ले जाने में। तो कट ऑफ देख लेते हैं आप, कट ऑफ क्या जाने वाली है आपकी। तो दोस्तों अगर आप जिस कैटेगरी से आपके कितने नंबर है कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना। रिजल्ट की डेट क्या रहने वाली है वो भी मैं आपको बताऊंगा। मैंने आप वीडियो डाली थी आपके लिए, बच्चों के जो कमेंट आए थे उनका आंसर दिया है मैंने, तो आप उस वीडियो को भी जाकर जरूर देखें, काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आया है सभी स्टूडेंट का। अगर आप दोस्तों जनरल कैटेगरी से हैं और आपके चौहत्तर से लेकर छिहत्तर नंबर आ रहे हैं तो ये समझ लीजिए आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नंबर आने वाला है। इससे कम नंबर आपके नहीं चलेंगे, क्योंकि स्टूडेंट के जो मैसेज आ रहे हैं उन्होंने बोला है हमारे इतने नंबर है, उसी के अकॉर्डिंग मैंने आपको एक कट ऑफ बताई। काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आ रहा है, बच्चों का पेपर भी काफ़ी अच्छा हुआ है, इसी के अकॉर्डिंग मैंने आपको दोस्तों कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। ये अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में बहत्तर से लेकर चौहत्तर नंबर जाने के चांसेस है आपके। वहीं बात कर लेते हैं अगर आप ओबीसी से हैं, ओबीसी से दोस्तों सत्तर से लेकर बहत्तर। अगर आप एससी कैंडिडेट है, एससी कैंडिडेट के लिए दोस्तों अड़सठ से लेकर सत्तर। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट के लिए जाएगी पैंसठ से अड़सठ। पीडब्ल्यूडी के लिए काफी बच्चों ने पूछा है दोस्तों पीडब्ल्यूडी का, तो पीडब्ल्यूडी की जो जा सकती है पैंसठ से लेकर सड़सठ नंबर जा सकती है। स्टूडेंट बोल रहे हैं कि अभी मुंबई जोन का पेपर नहीं हुआ है, मुंबई का भी पेपर नहीं हुआ है INDIAN NAVY TRADESMEN मेट का, तो वो भी जल्दी होगा।
मुंबई के पेपर होने के बाद ही दोस्तों आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट जो आने के चांसेस है आपके 5 से 10 मई के बीच में है। इससे पहले आपका पेपर करा दिया जाएगा मुंबई वाला, तो आप टेंशन बिल्कुल ना लें। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना आपके कितने नंबर हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट है आपके पास। अगर आपके पास दोस्तों डॉक्यूमेंट नहीं है, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो बनवा ले, क्योंकि समय मिल गया है आपको काफ़ी। मुंबई का भी पेपर नहीं हुआ है, काफ़ी समय आपको मिल गया है, तो आप डॉक्यूमेंट बनवा लें। 1 से 1.5 महीना भी आपको मिल सकता है, तो इतने में आपके डॉक्यूमेंट बन जाएंगे। रेजिडेंस प्रूफ हुआ, आपका डोमिसाइल हुआ, तो ये सब बन सकते हैं, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, तो इनको बनवा लें। आप ये मत बोलना बाद में कि सर आपने हमें नहीं बताया। तो दोस्तों टाइम आपको मिल गया, ज़रूर बनवाएं डॉक्यूमेंट को। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब दबा के कर दें, फटाफट से शेयर कर दे, फैला दे अपने सभी दोस्तों के पास वीडियो को। अपना प्यार हमारे तक जरूर पहुंचाएं दोस्तों, लाइक शेयर और सब्सक्राइब के रूप में। हमें भी मोटिवेशन आपके लाइक शेयर और सब्सक्राइब से ही मिलता है। तो दोस्तों ये हो गया आपके डॉक्यूमेंट की बातें। रिजल्ट की डेट आपकी जो है 5 से 10 मई बताई जा रही है। 100% अभी श्योरिटी नहीं है, कंफर्म नहीं हुई है डेट। जो खबर आ रही है दोस्तों 5 से 10 मई की आ रही है। जो भी कंफर्म डेट होगी सबसे पहले आपको यहीं पर देखने को मिलेंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो भी अपडेट होगी सटीक इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगी, क्यों आपका काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स आ रहा है, सभी का प्यार हमारे तक आ रहा है। हम आपके लिए 100% सटीक इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं। स्टूडेंट बोल रहे हैं नॉर्मलाइजेशन का कैसा होगा, तो दोस्तों नॉर्मलाइजेशन अगर हुआ आपका तो 3 से 4 नंबर मिल सकते हैं, इससे फालतू आपको नहीं मिलेंगे। नॉर्मलाइजेशन का होना मुश्किल है, अगर हुआ तो 3 से 4 नंबर मिलेंगे। 99% जो है नॉर्मलाइजेशन आपका नहीं होगा, 1% हो सकता है, किसी कारणवश हो सकता है आपका नॉर्मलाइजेशन किया जा सके, लेकिन 99% चांसेस है ना होने के। तो आप नॉर्मलाइजेशन के भरोसे ना बैठे। आपके जितने नंबर मैंने आपको बताए इतने नंबर है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना किस कैटेगरी से आप, आपके कितने नंबर है। कोई डाउट हो तो दोस्तों आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर करना। तो सभी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली, कोई क्वेश्चन क्वेरी रह गया हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक कर दीजिए, फटाफट से दबा के सभी शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के पास, वीडियो को सभी के पास फैला दें ताकि उनको भी पता चल जाए अगर आपके इतने नंबर है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपका नंबर आने वाला है। अगर आप दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, रेड कलर के बटन को प्रेस कर लें, सब्सक्राइब के बटन को दबा लें जल्दी से, घंटी के बटन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आपको जो भी अपडेट आती रहे सभी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।